नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक बहुत ही छोटी सी रेसिपी। rice सभी बनाते हैं, पर rice परफेक्ट तरीके से कैसे बनाएँ कि ना rice कच्चा रहे और ना ही rice बहुत ज़्यादा गले और खिला खिला rice बने। तो एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आज जो है ना हम बनाएँगे rice. आप है छोटी सी रेसिपी ये, पर rice बनाने की एक बहुत ही अच्छी सी ट्रिक है जिससे rice एकदम अच्छे से खिले खिले rice आपके बनेंगे। तो चलिए बनाते हैं, जिसके लिए हमने देखिए इस तरह से एक जो है एक मग हमने rice ले लिया। कोई भी rice आप लीजिए, जो भी rice आप खाते हो वो rice. तो इस तरह से हमने एक कप rice ले लिया है और इसको हम ना एक बर्तन में डाल करके, बाउल में डाल करके इसको अच्छे से दो तीन बार, जब तक ये इससे पानी एकदम साफ़ नहीं हो जाता है, इसको अच्छे से हम वॉश कर लेते हैं। जितना भी स्टार्च होगा वो सब निकल जाएगा। तो देखिए हम यहाँ पे धुल के ले आए हैं, पानी एकदम साफ़ है और rice बहुत ही अच्छे से धुल गया है। पाँच मिनट के लिए इसको जो है ना भींगने के लिए छोड़ देंगे ऐसे ही, जिससे थोड़ा सा जो rice जो है ना फूल जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है कि एक कुकर में जो है ना जितना भी हमने ये हमारा फूला हुआ rice है, सिर्फ पाँच मिनट, तीन से पाँच मिनट तक ही आप इसको भिगो दीजिए। उसके बाद आप हम सारे ही rice को ना कुकर में ट्रांसफ़र कर देते हैं इस तरह से। अब हमने कुकर में rice तो डाल दिए, अब हम इसमें कितना डालना है पानी, गड़बड़ी ना यहीं पे होती है कि हम पानी सही तरीके से नहीं डालते तो rice जो है परफेक्ट नहीं बनता है। तो ये देखिए जिस बर्तन से हमने rice लिए थे ना, उसी बर्तन से ही, उसी मग से ही हमको भर करके जितना हमारा rice था उतना ही हमको पानी डालना है। आप इस तरह से बनाइए, कभी भी आपका rice जो है ना गला हुआ नहीं बनेगा। और साथ ही इसमें वन फोर्थ नींबू है, देखिए इसको निचोड़ दीजिए तो इससे जो rice बनता है खिला खिला और वाइट कलर का एकदम rice बनके तैयार होगा। अगर नींबू है तो ज़रूर डाल दीजिए, खट्टा नहीं होगा, डरिए मत, खट्टा बिल्कुल भी नहीं होगा, बस खिला खिला rice बनेगा और अच्छा सा सफ़ेद सफ़ेद सा देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी। तो हमने यहाँ पे नींबू भी निचोड़ दिया और अब हम कुकर को बंद कर देते हैं और अब हम इसको बंद करके गैस पे चढ़ाते हैं और इसमें एक सीटी हम लगाएंगे। जैसे ही एक सीटी आने से पहले ही आप इसको बंद कर दीजिए, पूरी सीटी मत आने दीजिए। जैसे ही सीटी आने वाले कुकर को आप हमें बंद कर देना है। तो ये देखिए हमारा rice कुक हो गया है और ये मैं आपको दिखाती हूँ, खिला खिला एकदम rice बना है। भाप की वजह से जो है ना कैमरे में भाप आ गई थी, जिससे कि जो है ना स्टीम की वजह से बहुत अच्छा सा साफ से नहीं दिख पा रहा, rice एकदम गल गया, फूल करके बड़ा बड़ा rice हो गया और गल गया है। ये देखिए सर्व करके आपको दिखाते हैं, बहुत ही अच्छा सा, ना कच्चा है ना ही बहुत ओवर कुक है। और इस rice को आप पीली तड़के वाली दाल के साथ, अनियन और इसके साथ ही अगर हमें मिल जाता है आम का अचार तो क्या ही कहना। गर्मियों में ये हमें खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, गरम गरम dal rice, सैलड और साथ में आम का अचार। तो फ्रेंड्स आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे प्लीज़ बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो Like कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और Subscribe.